आप देख रहे हैं PC24 News Express मैं सीदल आईए अज़र आउते हैं आज की कुछ खास खबरों पार विसर्जन के बाद भी पूरी तरह विसर्जित नहीं हुई माता की प्रतीमा समीती ने नहीं दिया ध्यान अभी भी तालाब में खड़ी है मुर्ती लांजी थाना अंतरगत आने वाले ग्राम बोले गाउ में समीतीयों द्वारा माता लक्ष्मी की मुर्ती इस्थापित की गई थी जिसके पूजन अर्चन के बाद समीती द्वारा माता लक्ष्मी की मुर्ती को बोलेगाओ के डोरली रोड पर स्थीत बोलेगाओ पंचायत के समीप तालाब में विधी विधान से विशर्जित किया गया परंतु समीती सजश्यों ने माता की प्रतिमा को तालाब के गहरे पानी के स्थान पर तालाब के किनारे से ही विशर्जित कर दिया है जिसके कारण मातक की प्रतीमा पूर्ण रूप से विसरजित नहीं हो पाई है और अभी भी तालाब के किनारे खड़ी है जिससे आवरा मवेशी कभी भी नुकसान पहुचा सकते है ग्राम के गंडमान्यों का कहना है कि किसी भी भगवान या इस्ट देव की प्रतीमा प्रतीमा को तालाब के गहरे पानी में सिग्रही विसरजित किये जाने की मांग की है जिससे लोगों की धार्मिक भावनाओं को ठेश न पहुचे